Welcome to job finder दोस्तों, मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबको पता है कि हमने Delhi police Constable 2020 के लिए computer जीके की सीरीज शुरू कर रखी है और आज हमारा पार्ट 19 है। वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आप सबको बता दूं कि कई बार क्या होता है कि कुछ नए बच्चे जुड़ते हैं। हम इसके अंदर मैं आपके साथ एसएससी की पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्न मैं आपके साथ इसके अंदर 30 प्रश्न डिस्कस करता हूं। बस आप इस वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। और आइए आज की क्लास आप शुरू करते हैं। और आज का पहला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से computer में स्मृति का प्रकार नहीं है। अब आप मुझे बताओ कि इनमें से computer में स्मृति का प्रकार क्या नहीं है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ऑप्टिकल। ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टू है आपके सामने दोस्तों कि पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहां पर स्टोर किया जाता है। अब आप मुझे बताओ पीसी यानी पर्सनल computer पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहां पर स्टोर किया जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रैम में। फाइन, मैं आपको दोबारा बता दूं, हर क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और मैं आपको सिर्फ आंसर के लिए इतना ही समय दे सकता हूं। अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कैश मेमोरी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है। ये क्वेश्चन मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस कर रखा है, लेकिन अब मैंने इसको दूसरे फॉर्म में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, आपने हर वीडियो को देखना है। अब आप बताओ कि इनमें से कैश मेमोरी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मेमोरी व प्रोसेसर के बीच गति अवरोध को दूर करने के लिए। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपके सामने कि निम्न में से कौन सी मेमोरी का सबसे कम एक्सेस समय होता है। अब आप बताओ कि इनमें से ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसका सबसे कम एक्सेस समय होता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कैश मेमोरी का। ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने दोस्तों कि एक डिवाइस को डाटा और इंस्ट्रक्शन लोकेट करने और उन्हें सीपीयू को उपलब्ध कराने में लगने वाले समय को क्या कहते हैं। अब सारे बच्चे मुझे आशा है कि इसका आंसर सही बच्चे देंगे कि जो एक डिवाइस होता है को डाटा और इंस्ट्रक्शन लोकेट करने और उन्हें सीपीयू को उपलब्ध कराने में लगने वाले समय को क्या कहते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक्सेस टाइम। ठीक है, ऑप्शन थोड़े कंफ्यूजन से हैं लेकिन आपने कंफ्यूज नहीं होना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किसी स्टोरेज मीडिया में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं। अब बताओ जैसे कोई भी स्टोरेज मीडिया में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा को क्या कहते हैं। Optical storage, memory storage, storage क्षमता या मेमोरी क्षमता। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेवन था आपके सामने कि सी डी आर डब्ल्यू की फुल फॉर्म क्या है। अब आप मुझे सी डी आर डब्ल्यू की फुल फॉर्म बताओ।
ये सारे ऑप्शन आपके सामने गिवन है, आप फटाफट ऑप्शन को पढ़ो और मुझे इसकी फुल फॉर्म का आंसर दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option C, compact disk rewritable. Fine. और आप सब बच्चे मुझे आशा कि इसका आंसर सही दिया होगा और आपने अपने आंसर के साथ मेरे आंसर भी जरूर मैच करने हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि वर्चुअल मेमोरी का आकार निम्न में से किस पे निर्भर करता है। अब आप बताओ कि जो वर्चुअल मेमोरी होती है उसका आकार किस पे निर्भर करता है? डाटाबेस पर, डिस्क स्पेस पर, एड्रेस पर या डाटा पर। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। जिन बच्चों ने भी ऑप्शन बी आंसर दिया उन सबका आंसर सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि computer की बिल्ट इन मेमोरी निम्न में से कौन सी है? प्रोम। ये सारे ऑप्शन आपके सामने है। अब आप बताओ कि computer की बिल्ट इन मेमोरी इनमें से कौन सी है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टेन था आपके सामने कि computer में एक अनुप्रयोग से दूसरे अनुप्रयोग में सामग्री का अंतरण क्या कहलाता है? Dynamic data exchange, dynamic disk exchange, dozy data exchange या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option A, dynamic data exchange. ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर इलेवन था आपके सामने कि वेब पेज का एक वर्ड जिसे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है डैश कहलाता है। अब आप बताओ कि जो वेब पेज होती है कि उसका एक वर्ड जिस पे क्लिक करने पर दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है वो क्या कहलाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? वो होता है हाइपर लिंक, यानी ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। फाइन। और जैसे आपको बताया मैं आपको इसकी pdf भी प्रोवाइड करता हूँ, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस कमांड की सहायता से हम किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हैं। अब आप बताओ कि जैसे आप काम कर रहे हो और आप इनमें से किस कमांड की सहायता से अपने किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हो। C T R L plus W, C T R L plus M, shift plus F या कंट्रोल प्लस एस। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कंट्रोल प्लस एस से। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर थर्टीन था आपके सामने कि निम्न में से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है। इनमें से ऐसा कौन है जो निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये सभी। फाइन। और हाँ, आप सब बच्चे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपके तीस में से कितने आंसर सही हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से कौन विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों को साउंड कार्डों से पोर्ट जोड़ता है? M I N I, U S B, M I D I या स्पीकर। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था आपके सामने कि निम्न में से इंटरनेट किसके द्वारा चलाया जाता है। अब आप बताओ कि इनमें से किसके द्वारा जो इंटरनेट है वो चलाया जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। फाइन।
तो नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन था आपके सामने कि वेब पेज को रिलोड करने के लिए निम्न में से किस बटन का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन तो बिल्कुल आसान है, इसका क्या आंसर हो जाएगा? रिफ्रेश, रिस्टोर, रिलोड, ये इनमें से कोई नहीं। वेब पेज को रिलोड करने के लिए किस बटन का प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है ऑप्शन ए रिफ्रेश का। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेवनटीन था आपके सामने दोस्तों, आप फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो, मुझे आंसर दो कि निम्न में से एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से चार्ट बनाया जाता है। अब आप बताओ जो एम एस एक्सेल है उसमें किस यानी इनमें से किस के प्रयोग से चार्ट बनाए जाते हैं? Pie chart, chart wizard, bar chart या टेबल चार्ट। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर एटीन था आपके सामने कि एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल निशान निम्न में से क्या दर्शाता है। जैसे मैंने आपको पहले अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि कुछ क्वेश्चन जो आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हो, अगर आपके पास लैपटॉप या computer है तो आप उनको प्रैक्टिकल करके देखा करो, आपको वो क्वेश्चन समय लंबे समय तक बिल्कुल याद रहेंगे। जैसे अब क्या है, आप एम एस वर्ड अपने डॉक्यूमेंट में खोलो और उसके अंदर देखना कि अक्षरों के नीचे कुछ अक्षर के नीचे लाल निशान दिखाई देगा, खुद ही पता चल जाएगा कि ये क्या दर्शाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्पेलिंग में त्रुटि। ठीक है, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर नाइनटीन था आपके सामने कि बाय डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट निम्न में से किस मोड में प्रिंट होते हैं? लैंडस्केप, पेज सेटअप, पोर्ट्रेट या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पोर्ट्रेट में। तो नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी था आपके सामने कि किसी भी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन डैश कहलाता है। चार्ट, फ्लो चार्ट, हल चार्ट या प्रदर्शन चार्ट। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फ्लो चार्ट। ठीक है, और मैं आपको बता दूं जब तक आपका पेपर आएगा नहीं आपको डेली क्लास प्रोवाइड की जाएगी, बस आप इस वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करो। और जो कुछ नए बच्चे जुड़े हो तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? अब आप बताओ कि जो विंडोज सॉफ्टवेयर होते हैं उनका निर्माण निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? आईबीएम, एप्पल कॉर्पोरेशन, विप्रो या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आईबीएम के द्वारा। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके सामने कि एम एस ऑफिस दो हज़ार किस कंपनी के द्वारा विकसित किया गया था? लोटस, माइक्रोसॉफ्ट, नोवेल या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत में निम्न में से किस राज्य ने सर्वप्रथम इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई थी? ऐसा करने वाला भारत का कौन सा राज्य था? राजस्थान, सिक्किम, आंध्र प्रदेश या छत्तीसगढ़। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिक्किम। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से स्प्रेडशीट प्रोग्राम में किसके संबंध में वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होते हैं? फॉर्मूला, सेल, रो या वर्कबुक। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्कबुक के। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आपके सामने दोस्तों कि निम्न में से जो डिवाइस दो या दो से अधिक नेटवर्क को जोड़ती है उसे क्या कहा जाता है? यानी इसमें से कौन सी डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क को जोड़ती है? बस, रोडवे, गेटवे या कोई भी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सी मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? High level language, assembly language, machine language या इनमें से कोई भी नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option A, high level language. जिन बच्चों ने भी ए आंसर दिया है उन सबका आंसर सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को निम्न में से कौन डिस्प्ले करता है? रो हेडिंग्स, फॉर्मूला बार, नाम बार या ये तीनों। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फॉर्मूला बार इसको डिस्प्ले करता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि computer में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? Software package, only software, software system या सॉफ्टवेयर भाषा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सॉफ्टवेयर पैकेज कहा जाता है उसको। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 29 है आपके सामने कि विंडोज़ 98 का विकास किस वर्ष कब हुआ था। अब आप बताओ कि विंडोज़ 98 का विकास किस वर्ष हुआ था? 2001, 2000 में, 1998 में या 1999। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1998 में, ठीक है। नेक्स्ट यानी लास्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से कौन ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है। और आप सब बच्चे मुझे, मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ, आप सबने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपके 30 में से कितने आंसर सही हैं। अगर आपके ज़्यादा आंसर सही नहीं आ रहे तो आपने कोई चिंता नहीं करनी है, मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ से रिवीजन करो, देखना आपको पेपर में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। Memory disk, magnetic disk, digital versatile disk या कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। बस आप कंटिन्यूटी बनाए रखना। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.